आज हम पढ़ने वाले हैं साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट और उसके यूजेस के बारे में, और थोड़ा बहुत हम इन्वेंटर के बारे में हम देख लेंगे, जो कि ये jamia में अगर आप एंट्रेंस देना चाहते हैं तो जीएस का, तो जिसमें भी आता है, जैसे BBA bcom में आता है, ba geography साइकोलॉजी और ballb में आता है, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये स्टैटिक जीके है और ये बहुत ही general awareness है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए, तो आप लोग पढ़िए। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं अल्टीमीटर किस लिए इस्तेमाल होता है। ये इंस्ट्रूमेंट है जो एयरक्राफ्ट के एल्टीट्यूड यानी हाइट को नापने का काम होता है। ये किसने इन्वेंटर किया है? तो इन्हें फ्रेंच फिजिस्ट है जिसका नाम है लुइस पॉल कैलेटेट। दूसरा आता है एमीटर। एमीटर के क्या क्या काम होता है? एमीटर को होता है इलेक्ट्रिक करंट को मेजर करने का, ठीक है। और इन किसने किया इन्वेंटर? तो इन ये फ्रेडरिच ड्रेक्सलर। देखिए अगर आप साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट और उसका यूजेस आप याद रखते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि jamia में आता है। हालांकि इन्वेंटर कभी-कभी एक आध क्वेश्चन पूछ देता है, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन अगर आप देखेंगे jamia में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाएंगे, चाहे जनरल बीएससी का हो या ballb का हो या बीकॉम का हो या बीबीए का हो या ba geography का हो, तो उसमें साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट और यूजेस उसका ज़रूर देखेंगे आप, तो इसको आप याद रखिए। एनिमोमीटर का इस्तेमाल होता है use to measure speed, direction and pressure of wind. Wind का यानी हवा का स्पीड, उसका डायरेक्शन और उसका प्रेशर हम लोग उससे मेज़र करते हैं। ऑडियोमीटर का इस्तेमाल हम किस में करते हैं? ऑडियोमीटर की साउंड की इंटेंसिटी को हम नापने के लिए काम करते हैं। बोरोग्राफ, हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर का रिकॉर्डिंग करते हैं, कंटिन्यूस रिकॉर्डिंग करते हैं, तो उससे कौन सा इंस्ट्रूमेंट है? बोरोग्राफ। बैरोमीटर, ये इंपॉर्टेंट है, बोरोग्राफ इंपॉर्टेंट नहीं, कभी पूछा नहीं है, लेकिन बैरोमीटर जरूर आएगा आपका। तो ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर एंड कंडीशन को नापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, मेजर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है बैरोमीटर को। Binoculars, binocular and optical instrument use to magnifying view distance. देखिए कभी आपने दूरबीन देखा है? दूरबीन, तो उसे बाइनोकुलर्स इंग्लिश में कहते हैं। अगर आप दूर की चीज़ों को पास देखना है तो आप बाइनोकुलर बाइनोकुलर्स का इस्तेमाल कर कर देख सकते हैं। बोलोमीटर, ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी इसे याद कर सकते हैं। मेजर इंफ्रारेड हीट रेडिएशन या इंफ्रारेड हीट रेडिएशन को मेजर करता है बोलोमीटर। कैलिपर्स, कैलिपर्स क्या होता है? मेजर करता है सिलेंडर वायर के डायमीटर को, सिलेंडर या वायर को जो थिन होता है उसका डायमीटर को मेजर करता है कैलिपर्स। कैलोरीमीटर जो होता है वो हीट के मेजर करता है, ये इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद रखिएगा। कार्बोरेटर, कार्बोरेटर आपने नाम सुना ही होगा कि ये आ, किसी मैकेनिकल पार्ट में लगता है, जैसे कि आप कार में सुनोगे कार्बोरेटर ख़राब हो गया है, कार्बोरेटर हीट हो गया है। तो ये कार्बोरेटर जो होता है use for charging air with petrol vapour in internal combustion engine. ये इंटरनल कंबसन इंजन में इसे इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, कार्बोरेटर को, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है नहीं।
अब जो है ईसीजी का आपने नाम सुना होगा, ठीक है, ईसीजी का आपने नाम सुना चाहिए, कार्डियोग्राम इंस्ट्रूमेंट होता है ईसीजी। ये traces the movement of heart, heart के आपके मूवमेंट को ये रिकॉर्ड करता है, उसे हम कहते हैं कार्डियोग्राम या ईसीजी कहते हैं, आपने नाम सुना होगा। अब आते हैं कैथोमीटर। कैथोमीटर जो होता है आपको determine the height and level, height और उसका लेवल जो है डिटरमाइन करता है। कोरोनोमीटर ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, ये सी के लॉन्गिट्यूड को नापता है। सिनेमाटोग्राफ, सिनेमाटोग्राफ जो होता है use for protecting picture of the screen, ये भी कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। Colorimeter compress intensity of colour, ये इंपॉर्टेंट है। इंटेंसिटी ऑफ कलर को क्या करता है, कंप्रेस करता है। कॉम्यूटेटर, कॉम्यूटेटर का आपने नाम सुना होगा, ठीक है, use in a generator to reverse the direction of electric current. ये जनरेटर में इस्तेमाल किया जाता है कॉम्यूटेटर, ये करंट को डायरेक्शन को रिवर्स करने के लिए। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ये, क्योंकि जनरल चीज़ें आप सब जो जानते हैं कि कम्यूटेटर हो गया, कार्बोरेटर हो गया, ये सब हर स्टूडेंट जानता है। क्रेस्कोग्राफ जो होता है use for measuring growth in plant, इसे आप याद कर लीजिएगा। क्रायोमीटर जो होता है measure of low temperature, measurement of low temperature. Cyclotron जो होता है use for accelerating charging particles of microwave oscillator, ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। डायलोमीटर क्या होता है आपका method for change in volume of substance, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। डायनामो, डायनामो आपने नाम सुना होगा, कन्वर्ट द डायनामो को जनरेटर को ही हम डायनामो कहते हैं। ये कन्वर्ट क्या करता है, मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। हालांकि कभी पूछ भी देता है, इसे याद रखिएगा। हाँ, इसके इन्वेंटर, इसका भी नाम याद करिएगा, ये बहुत ही फेमस है, माइकल फराडे। आप क्लास टेंथ का अगर आप फिजिक्स पढ़े होंगे तो आप उनका नाम सुने होंगे, माइकल फराडे, फराडे लॉ, ठीक है। इलेक्ट्रोमीटर क्या करता है, measure very but small potential difference in electric current. ये बहुत ही स्मॉल करंट को ये मेजर कर लेता है, इसे हम कहते हैं इलेक्ट्रोमीटर, इसे याद रखिएगा। इलेक्ट्रोमीटर यहाँ पर भी है, use for measuring electric potential difference, potential difference को ये मेजर करता है। इलेक्ट्रोस्कोप जो होता है क्या करता है, इलेक्ट्रोस्कोप पे आप सब जानते हैं detect the presence of electric charge, electric charge के प्रेजेंस को डिटेक्ट करता है इलेक्ट्रोस्कोप। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप ये भी कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, सब जानते हैं कि माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल मैग्नीफाइंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, किसी भी ऑब्जेक्ट को बड़ा देखने के लिए आ, उसमें इस्तेमाल करता है। बीस हज़ार टाइम्स हमें क्या करता है, जो स्मॉल ऑब्जेक्ट होता है वो बड़ा दिखाता है। एंडोस्कोप में आपने सुना होगा कि किसी के पेट में जब, स्टमक में जब प्रॉब्लम आती है तो अगर सही से डॉक्टर उसका इलाज मतलब इलाज मतलब ठीक नहीं हो पाता है, उसका मर्ज ठीक नहीं हो पाता है, तो लास्ट में उसके डॉक्टर लिखता है कि आप एंडोस्कोपी करवा लीजिए। एंडोस्कोप वही है, उसमें छोटा सा कैमरा होता है, आपके मुंह के जरिए से उसके पेट में डाल दिया जाता है और उसे एग्जामिन किया जाता है कि आपके बॉडी में क्या ख़राबी है, ठीक है। तो एंडोस्कोप है, ये मेडिकल टर्म का है, इसे भी आप याद रखिएगा।
फैथोमीटर, ये भी इंपॉर्टेंट है। ओशियन की जो गहराई को नापने के लिए फैथोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। फ्लक्स मीटर, ये मैग्नेटिक फ्लक्स को, ये साइंस का टर्म्स है, ये क्लास टेंथ में भी है। फ्लक्स मीटर जो है मैग्नेटिक फ्लक्स को नापने का इस्तेमाल किया जाता है। गैल्वेनोमीटर, ये भी इंपॉर्टेंट है, इलेक्ट्रिक करंट को नापने के लिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पूछ चुका है सवाल jamia में। इलेक्ट्रिक करंट को नापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है गैल्वेनोमीटर। ग्रामोफोन, ये जो है reproducing the sound record, sound record के लिए इस्तेमाल किया जाता था पहले ग्रामोफोन का, लेकिन ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। हाइड्रोमीटर जो हो जाता है ये मेज़र करते हैं density of liquid, relative, relative density of liquid का मेज़र किया जाता है, हाइड्रोमीटर करता है, ये इंपॉर्टेंट है। हाइड्रोफोन ये इंपॉर्टेंट नहीं है। Measure sound under water, water में जो नहीं इंपॉर्टेंट ही है, हाइड्रोफोन है ना इंपॉर्टेंट है, ये वाटर में जो साउंड होता है उसको नापने का इस्तेमाल किया जाता है। हाइग्रोमीटर जो होता है use for the measure of moisture content और the humidity of air in gas, यानी ये मेज़र करता है कि जो आपका एयर में जो ह्यूमिडिटी है या मॉइस्चर है वो कितना है या गैस में, उसको हम हाइड्रो, हाइग्रोमीटर से इस्तेमाल किया जाता है। हाइग्रोस्कोप ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, ये चेंज इन शो करता है एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी को। हाइपोसोमीटर ये भी कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। लैक्टोमीटर ये इंपॉर्टेंट और ये आ चुका है jamia में, ये मिल्क के रिलेटिव डेंसिटी को चेक करता है। हालांकि बहुत लो, लोग कहते हैं कि इसमें दूध में पानी मिला गया है, तो हम क्या कहते हैं कि मेज़र कर लीजिए, लैक्टोमीटर से नाप लीजिए, तो ये मिल्क के रिलेटिव डेंसिटी को नापता है। Mister Dykes Mac, Machmeter determines the speed of an aircraft and relative speed of sound. आप ये इंपॉर्टेंट रखिए है कि आपको मिल्क के जो रिलेटिव डेंसिटी है वो मेज़र करने के लिए काम क्या आता है, लैक्टोमीटर, ये इंपॉर्टेंट है। Magnetometer compress the magnetic moment and field, ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है jamia के पॉइंट ऑफ से। Manometer use for measure atmospheric pressure, इसे आप याद कर लीजिएगा। मैनोमीटर जो होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है। माइक्रोमीटर जो होता है आप सब जानते हैं, convert the sound waves into electrical vibration, sound wave को इलेक्ट्रिकल वाइब्रेशन में कन्वर्ट किया जाता है, हालांकि ये इंपॉर्टेंट नहीं है। माइक्रोफोन का आपने नाम सुना, ईयरफोन आपने इस्तेमाल करते हो उसमें माइक्रोफोन होता है, तो ये convert sound waves into electrical signal, ये इंपॉर्टेंट है, आप याद कर लीजिएगा। माइक्रोस्कोप सबने नाम सुना होगा, क्लास टेंथ में, क्लास एट में, क्लास सेवन में सबने अपना नाम सुना, माइक्रोस्कोप है ये। Microscope use for magnifying view small object, छोटे से छोटे ऑब्जेक्ट को हम बड़े में दिखा देते हैं उसे माइक्रोस्कोप कहते हैं, उसमें काम लिया जाता है। नेप्थोटोमीटर ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। Odometer, instrument use to attach to wheel of a vehicle measure distance travel, ये भी कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। स्पीडोमीटर, स्पीडोमीटर तो है नहीं, स्पीड को नापने के लिए काम करता है।
ओम मीटर, ये रेजिस्टेंस को नापने के लिए काम करता है, ये आप याद रखिएगा ओम मीटर। ऑन्डोमीटर जो होता है फ्रिक्वेंसी को नापने के लिए इस्तेमाल कर किया जाता है, measure of frequency of electromagnetic waves कह सकते हैं, रेडियो वेव्स, या आप फ्रिक्वेंसी को नापने के लिए ऑन्डोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्टोमीटर जो होता है use for testing refractive power of eye, ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, हालांकि ऑप्टिकल आ गया तो ये आई से ही रिलेटेड है, आप ऐसे भी याद कर सकते हैं। ओटोस्कोप जो होता है आपका, अब हम देखने वाले इंपॉर्टेंट वाले, तो देखिए रडार, रडार जो होता है वो रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इनका इन्वेंटर का नाम भी याद कर लीजिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हेनरिच हर्ट्ज ने इनका आविष्कार किया था। रेन गेज जो है रेनफॉल को हम मेज़र के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इनका कोई, अ, जो साइंटिस्ट है इनका कभी नाम तो आया नहीं है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है मेरे हिसाब से। रिफ्रैक्टोमीटर जो होता है मेजर ऑफ सैलिनिटी सॉल्यूशन, किसी भी सॉल्यूशन में कितना नमकीन है उसको हम मेज़र करते हैं रिफ्रैक्टोमीटर से। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है। रिफ्रैक्टोमीटर, ठीक है, इसमें देखिए measure of refractive index of a substance, किसी भी सब्सटेंस का हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मेजर करते हैं रिफ्रैक्टोमीटर से, ये इंपॉर्टेंट है। और ये आप याद कर लीजिए क्लास टेंथ में भी ये है रिफ्रैक्शन रिफ्लेक्शन, तो ये सब देखिए रिफ्रैक्टोमीटर जो होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का किसी भी सब्सटेंस से हम मेजर करने के लिए काम किया जाता है। सेक्सटेंट जो होता है आपका use by the navigators to find latitude in the place measure, ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इंपॉर्टेंट मैं आपको बता देता हूँ, सिस्मोग्राफ, ये इंपॉर्टेंट है, use for recording intensity and origin of earthquake. देखिए अर्थक्वेक जब भी आता है तो हम किससे मेजरमेंट करते हैं, सिस्मोग्राफ से करते हैं। ये कितना, आ, ये था पॉइंट सिक्स पॉइंट फाइव था, फाइव पॉइंट फाइव था या टू पॉइंट फाइव था, उसका रेंज कितना था, तो वो हमें सिस्मोग्राफ से अर्थक्वेक का शॉक जो है लगता है जो हमें धरती पर पृथ्वी पर, वो सिस्मोग्राफ से हम मेज़र करते हैं। ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, वो याद कर लीजिएगा। और इन इन्वेंटर का नाम भी याद कर लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, जॉन मिलने ने किया था। स्पेक्ट्रोस्कोप जो होता है यूज फॉर स्पेक्ट्रम एनालिसिस के लिए होता है और ये रॉबर्ट विलियम बंसन ने किया था, ये इंपॉर्टेंट है। स्पीडोमीटर में बता रहा था स्पीड, किसी भी व्हीकल की स्पीड को नापने के लिए स्पीडोमीटर इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद आप जाइए स्टेथोस्कोप, ये जो होता है use for hearing the analysis of sound of heart. देखिए आप डॉक्टर जो होते हैं वो आप देखेंगे आपकी पीठ पे स्टेथोस्कोप लगा देंगे, कहेंगे कि आप सांस लीजिए, तो उसमें मल्टीपल रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड जो है उनके पास जाता है और उसी से वो लोग एनालाइज करते हैं कि आप बीमार हैं, क्या है क्या नहीं है, हार्ट का रेट कैसा चल रहा है, तो वो एनालाइज करते हैं। Tachometer to determine the speed specially rotating speed of shaft, ठीक है, किसी भी शाफ्ट, शाफ्ट जब पहिया जो होता है जो रोटेशन करता है स्पेशली उस स्पीड को नापने के लिए टेकोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद कर लीजिए।
टेंजेंट गैल्वेनोमीटर ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, हालांकि ये गैल्वेनोमीटर जो होता है वो करंट को, अ, अमा-, अमाउंट ऑफ करंट को डिटेक्ट करता है, लेकिन ये वो एसी करता है, लेकिन ये टेंजेंट जो गैल्वेनोमीटर होता है वो डीसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। एसी अल्टरनेटिव करंट होता है और डीसी डायरेक्ट करंट होता है। इन एसी में जो होता है हमारे घरों में जो बिजली आती है, अ, बाहर पावर हाउस से या सब स्टेशन से, पावर हाउस में होते हैं, पावर हाउस से जो हमारे घरों में आती है वो ग-, आपका एसी करंट होता है। और डीसी क्या होता है, जो हमारे इन्वर्टर और बैटरी से जो निकलती है वो डायरेक्ट करंट होता है। तो आपको उतना जानने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना ही आप याद करिए। गैल्वेनोमीटर जो होता है वो आपका करंट को मेज़र करने के लिए काम आता है, लेकिन टेंजेंट गैल्वेनोमीटर अभी तक कभी पूछा नहीं है। टेलीमीटर जो होता है ये कभी पूछा नहीं है। टेलीस्कोप सब जानते हैं। थर्मोमीटर आपको बुखार होता है जानते हैं कि टेम्परेचर को नापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, डॉक्टर करता है। ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर सब जानते हैं कि वहाँ से हाई वोल्टेज का और लो वोल्टेज का वो हमारा, अ, फ्रिक्वेंसी विदाउट चेंज हुए करंट आता है वहाँ से हमारे घरों में। Venturimeter measure the flow of rate of liquids, इसे भी आप याद कर सकते हैं। वर्नियर, वर्नियर ये आपने क्लास अगर एलेवेंथ पढ़ा होगा तो उसमें वर्नियर कैलिपर का नाम सुना होगा, जिन्हें पेरी वर्नियर ने किया था। ये स्केल होता है, ये स्मॉल सब डिवीजन स्केल होता है, उसे मेज़र किया जाता है, हालांकि इंपॉर्टेंट नहीं है। विस्कोमीटर जो होता है लिक्विड का विस्कोसिटी के मेज़र करने के लिए होता है। दो लिक्विड के बीच में जो सरफेस में जो फोर्स लगता है उसे हम विस्कोसिटी कहते हैं, और उसी विस्कोसिटी को अब मेज़र करने के लिए विस्कोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। ये तो इंपॉर्टेंट तो है नहीं उतना, लेकिन आपको याद रहना चाहिए। वोल्टमीटर, ये हमारा वोल्टेज को नापने के लिए काम करता है। वाट मीटर इलेक्ट्रिक पावर को, यूनिट जो होता है वाट होता है, और ये वाट मीटर जो होता है इलेक्ट्रिक पावर को नापने के लिए काम करता है। हालांकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। वेव मीटर जो है ये आपका क्या है, to measure the wavelength of a radio wave. Radio wave के वेवलेंथ और हाई फ्रीक्वेंसी वेव को नापने के लिए वेव मीटर का इस्तेमाल किया जाता है। हालांकि ये सब इंपॉर्टेंट तो नहीं है इतना ये वाला, लेकिन फिर भी आपको याद रहना चाहिए, आप कोरिलेट करके याद कर सकते हैं, यह आपके लिए अच्छा ही रहेगा। तो अगर आपको कोई डाउट हो, नहीं समझ में आया हो तो हमसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। BBA bcom के लिए हमने प्लेलिस्ट बनाया है, उसमें आप जाकर आप जो बच्चे BBA bcom की तैयारी कर रहे हैं उसमें से आप पढ़ सकते हैं। वो जो स्टैटिक जीके हमने बनाया है वो ba geography या ballb या BBA bcom सबके लिए है, तो आप देख सकते हैं जाकर BBA bcom की प्लेलिस्ट में। आप स्टैटिक जीके की तैयारी करिए। अगर आप, अ, BBA bcom की तैयारी कर रहे हैं स्पेशली तभी आपके लिए तो भी अच्छा, अच्छी वीडियो है आपके लिए। ये हमने प्लेलिस्ट बनाया है, आप सारा इंपॉर्टेंट जीके का है जो पा-, पार्ट्स है jamia में जो आते हैं general awareness में आप देख सकते हैं। और आप कोई डाउट हो तो आप हमसे कमेंट कर सकते पूछ सकते हैं। और हमने व्हाट्सअप ग्रुप भी बनाया है, तो लिंक, अ, डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से ज्वाइन करके हमारे व्हाट्सअप ग्रुप में आ सकते हैं। और इस वीडियो को अच्छा लगा हो आपको तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए।